V एक वेक्टर स्पेस है और M एक मैट्रिक्स दे रखा है, T एक लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन जो V से V पर डिफाइन है और किस तरह से है आप देख सकते हैं। अब basis for kernel T की Basis क्या होगा कर्नल T के लिए, ये हमें पता करना है, क्योंकि कर्नल T आपका एक वेक्टर स्पेस फॉर्म करता है और सभी वेक्टर स्पेस के लिए एक Basis एग्जिस्ट करता है। तो कर्नल T के लिए हमें फाइंड करना है, तो एक एलिमेंट को हम कर्नल T में कंसिडर कर लेते हैं। मान लेते हैं matrix A belongs to kernel T। अगर ये मैट्रिक्स कर्नल T में बिलोंग कर रहा है तो क्या प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करेगा, T A equals to zero. इसका मीनिंग हुआ कि A M equals to M A. अब हम इससे रिलेटेड कंसिडर करेंगे, जो हमारी ये इक्वेशन है इसी को कंसिडर करेंगे। मैट्रिक्स ए को कंसिडर कर लेते हैं, ए बी सी डी और मैट्रिक्स एम आपको गिवन है one zero two three equals to one two zero three और मैट्रिक्स ए जो कि है ए बी सी डी। दोनों साइड को हम मल्टीप्लाई कराएंगे, यानी कि left hand side equals to right hand side. ये हो जाएगा ए सी, ये होगा two A plus three B और ये हो जाएगा two C plus three D. Left hand side ये हो गई है, राइट हैंड साइड हमें मिलेगी ए प्लस टू सी और B plus two D, three C और थ्री डी। कंपेयर करने पर फर्स्ट एलिमेंट कंपेयर करते हैं तो हमें क्या मिलता है, A A equals to A plus two C, यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा, सी का वैल्यू हमें ज़ीरो मिल जाएगा। और अगर हम लास्ट एलिमेंट को कंपेयर करते हैं जो कि हमारे पास क्या है, two C plus three D equals to three D, तो यहाँ से थ्री डी से थ्री डी कैंसिल आउट और ये भी वेरीफाई कर रहा है कि सी इक्वल्स टू ज़ीरो। अब हम ये एलिमेंट जिसको मैंने अब सर्कल किया है इसको लिख लेते हैं, two A plus three B equals to two D, sorry B plus two D, तो ये हो जाएगा two A plus two B equals to two D. पूरी इक्वेशन को टू से डिवाइड करने पर A plus B equals to D हमें ये मिलता है। अब हमारे पास जो हमने मैट्रिक्स कंसिडर करा था ए बी सी डी, जिस जो कि कर्नल टी में था, इसको मैं लिख सकता हूँ ए अपनी जगह ऐसे ही, बी, बी का वैल्यू क्या होगा वो भी अपनी जगह ऐसे ही, सी ज़ीरो है और डी की जगह मैं लिख सकता हूँ ए प्लस बी, डी को लिखा है मैंने ए प्लस बी, आप यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ से हमें पता चल रहा है कि सी का वैल्यू ज़ीरो है, तो एक एलिमेंट हम कंसिडर कर लेते हैं ए आउटसाइड वन ज़ीरो ज़ीरो वन और प्लस बी, इसको मैं ले सकता हूँ ज़ीरो ज़ीरो वन और।
ये भी वन। तो आपको देखना है कि कौन सा Basis होगा। यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि एक वेक्टर स्पेस के एक से ज़्यादा Basis एग्जिस्ट कर सकते हैं, लेकिन उन दोनों Basis की डायमेंशन सेम होगी। तो अगर आप ऑप्शन से देखते हैं तो सी ये तो होगा नहीं क्योंकि दो वेक्टर से वो स्पैन हो रहा है, यहाँ पर तीन वेक्टर से दे रखे हैं। अब हमें देखना है कि बी और डी में कौन होगा। तो देखिए ये एलिमेंट दोनों में कॉमन है और ये हम उसमें देख भी रहे थे स्पैनिंग सेट में है। साथ ही साथ हमने देखा था कि c इक्वल्स टू ज़ीरो था, जबकि यहाँ पर c इक्वल्स टू माइनस वन है, तो ये नहीं होगा, ये होगा। लेकिन जो वो एलिमेंट है सेकंड वन और ये वाला जो सेकंड वन एलिमेंट है दोनों डिफर है, यानी कि ये जो Basis है ये कोई दूसरा Basis है और हमारा जो आया है वो अलग है, लेकिन यहाँ पर ये भी Basis फॉर्म करेगा।